हेलो एवरीवन, मैं आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत करती हूँ। आज मैं आप लोगों को Karva Chauth 2022 Mein Kab Hai, दिन व तारीख, पूजा का शुभ मुहूर्त, संपूर्ण पूजा विधि, चंद्रोदय का समय। सुहागिन महिलाओं के लिए करवा चौथ का बेहद ही खास महत्व है। सनातन धर्म की महिलाएं पूरे वर्ष भर करवा चौथ व्रत का बेसब्री का इंतजार करती हैं। व्रत के आने पर पूरा दिन निर्जला व्रत रखकर रात्रि को चांद देखकर व्रत पूरा करती हैं। करवा चौथ का व्रत सुहागन महिलाएं अपने पति की लंबी आयु के लिए रखती हैं। कुंवारी लड़कियां अच्छे पति की कामना के लिए यह व्रत रखती हैं। यह व्रत हर वर्ष कार्तिक माह की कृष्ण पक्ष की चतुर्थी के दिन रखा जाता है। करवा चौथ कब है 2022 में? 2022 में करवा चौथ व्रत 13 अक्टूबर 2022 गुरुवार के दिन रखा जाएगा। 2022 करवा चौथ पूजा मुहूर्त गुरुवार के दिन शाम पाँच बजकर तिरालीस मिनट से शाम छः बजकर उनसठ मिनट तक शुभ पूजा करने का शुभ मुहूर्त है। चंद्रोदय संभावित रात नौ बजकर सात मिनट पर पूर्ण चंद्रमा दिखाई देगा। चतुर्थी तिथि आरंभ। चतुर्थी तेरह अक्टूबर को प्रातः तीन बजकर एक मिनट से शुरू होगी। चतुर्थी तिथि समाप्त जो पंद्रह अक्टूबर शुक्रवार के दिन प्रातः पाँच बजकर तिरालीस मिनट पर समाप्त होगी। उपवास का समय, आप उपवास गुरुवार सुबह चार बजकर सत्ताईस मिनट से शुरू कर रात नौ बजकर तीस मिनट तक पूर्ण चंद्रमा दिखाई देने के बाद अपना व्रत खोल सकती हैं। करवा चौथ पर चंद्रमा की पूजा करने का खास महत्व। चंद्रमा को हिंदू धर्म शास्त्रों में उम्र, आयु, सुख, समृद्धि और शांति का कारक या रूप माना जाता है। पौराणिक मान्यता के हैं चंद्रमा की सच्ची श्रद्धा से पूजा करने पर वैवाहिक जीवन सुखी होता है और पति की आयु लंबी होती है। करवा चौथ व्रत की पूजा विधि। इस दिन महिलाएं सूर्योदय से पूर्व स्नान करती हैं। करवा चौथ के दिन महिलाएं निर्जला उपवास रखती हैं। संध्या को पूजन के स्थान पर या दीवार पर गेरू से फलक बनाकर चावल को पीसे। इस विधि को करवा भरना के नाम से जाना जाता है। जिसके बाद दीवार पर कागज पर भगवान शिव और कार्तिकेय की प्रतिमा बनाई जाती है। विधिवत पूजन कर करवा चौथ की कथा का वाचन करना चाहिए। पूजन के बाद चंद्रमा को अर्घ देने की परंपरा है। चंद्रमा को अर्घ छलनी के ओट से दिया जाता है और करवे के पानी को पिया जाता है। इसके बाद पति से आशीर्वाद लेकर महिलाएं अपना।